दोस्तों, Aadhar card को लेकर के एक बहुत बड़ा update आया है। बहुत सारे आधार यूजर को अब एक बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ेगा। Aadhar card से रिलेटेड कई सारी सर्विसेज को UIDAI ने अपने ऑनलाइन पोर्टल से बंद कर दिया है, जिसमें कि अब अगर आपको अपना नाम चेंज करना है, date of birth change करना है, तो ये आप ऑनलाइन पोर्टल से नहीं कर पाओगे। इसके लिए पोर्टल से ये जो ऑप्शन है वो हटा दिए गए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे अभी हमने SSUP का जो पोर्टल है जिसको हमने यहाँ पर लॉगिन कर रखा है, और आप यहाँ पर देखोगे कि पहले जैसे कि हम यहाँ पर अपडेशन करने के लिए आते थे अपने Aadhar card में, कोई भी इंफॉर्मेशन अगर हमें चेंज करना है, चाहे नेम हो या फिर हमारा जन्मतिथि हो या फिर एड्रेस हो, तो ये जो सारी चीज़ें हैं हम update आधार के ऑप्शन पे क्लिक करके update कर लेते थे। लेकिन यहाँ पर आप देखोगे कि अब ये जो ऑप्शन है ये ऑप्शन ही हट चुका है। यहाँ पर केवल एड्रेस update का जो ऑप्शन है वो गवर्नमेंट ने छोड़ा है, जबकि पहले यहाँ पर update आधार का जो ऑप्शन है वो शो होता था। तो यहाँ पर इस पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि जैसे मैंने क्लिक किया है तो यहाँ पर अब आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिसमें कि पहला है update आधार ऑनलाइन, दूसरा है हेड ऑफ फैमिली का, जिसमें कि हम यहाँ पर update आधार ऑनलाइन के टैब पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे कि पहले यहाँ पर नेम को update करने के लिए, date of birth को update करने के लिए जो ऑप्शन होते थे वो हाईलाइट हो जाते थे। लेकिन यहाँ पर अब आप देखोगे केवल एड्रेस को आप ऑनलाइन चेंज कर सकते, बाकी के जो ऑप्शन है यहाँ पर पहले से ही लॉक है। इन पे अगर आप क्लिक करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पर क्लिक नहीं होता है। और यहाँ पर आप देखोगे कि कुछ लिमिट भी हमारी पेंडिंग है, ऐसा नहीं कि हमारी लिमिट खत्म हुई है इसके लिए यहाँ पर ये ऑप्शन हाइड है, ऐसा नहीं। नेम के सेक्शन में आप देखोगे कि एक अपडेशन हम अभी अपने नेम में कर सकते हैं। बहुत सारे लोग Aadhar card में शॉर्टकट लेकर के जो अपडेशन करते हैं, फेक आईडी प्रूफ एडिट करके अपलोड करते हैं, उसकी वजह से यहाँ पर ये जो ऑप्शन है वो बंद किया है। तो अब अगर आपको अपने Aadhar card में अपना नाम या फिर जन्मतिथि में चेंजेस करना है तो इसके लिए UIDAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है और यहाँ पर आपको होम पेज पर ही गेट आधार के सेक्शन में एक ऑप्शन दिखेगा बुक एंड Appointment का, तो हम इसी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि इसके थ्रू अभी भी अपना नाम या फिर जन्मतिथि या फिर अपना mobile number, email ID update कर सकते हो, अपनी फोटोग्राफ को अपने Aadhar card में चेंज कर सकते हो, जिसमें कि आपको अपडेशन करने के लिए सबसे पहले तो सिटी का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करके आपको अपना शहर सेलेक्ट करना है, आप जिस भी शहर से हो। अब जैसे हम लखनऊ से हैं तो रतन स्क्वायर जो है ये ऑप्शन हम सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड टू बुक Appointment का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप सभी लोग अपने Aadhar card में अपडेशन करना चाहते हो तो update आधार का जो ऑप्शन है ये ऑप्शन सेलेक्ट रहने देंगे। अपना mobile no फिल करेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे, जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके फोन पर एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर फिल करेंगे, वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप सभी को अपना जो आधार नंबर है जिसमें आप चेंजेस कराना चाहते हो वो आधार नंबर फिल करना है, आपके Aadhar card पर जो भी नेम अभी है वो नेम आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आप सभी को यहाँ पर आधार कार्ड अपडेशन आप डॉक्यूमेंट बेस पर कर रहे हो तो डॉक्यूमेंट का जो ऑप्शन है वो आप सेलेक्ट कर लोगे। अगर आप हेड ऑफ फैमिली के थ्रू कर रहे हो तो हेड ऑफ फैमिली का जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करोगे। अगर आपके पास में कागजात हैं तो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट का ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको अपना स्टेट और सिटी को सेलेक्ट करना है। आधार सेवा केंद्र अगेन एक बार आपको चूज करने का ऑप्शन दिखेगा। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब आप सभी को सिलेक्शन का पेज मिल जाता है कि आप अपने Aadhar card में कौन कौन सी इंफॉर्मेशन को चेंज करना चाहते हो, जिसमें कि आप अपना नाम, gender या फिर email ID, date of birth, address या फिर नया Mobile no. आप update करना चाहते हो, इवन आप अपनी बायोमेट्रिक या फिर फोटोग्राफ को चेंज करना चाहते हो। तो यहाँ पर जितने भी चेंजेस आप करना चाहते हो सारे ही ऑप्शन पे आप क्लिक कर लोगे। तो यहाँ पर आप देखोगे कि एक साथ में अगर आप बायोमेट्रिक को भी update करते हो तो आपको हंड्रेड रुपीज का जो फीस है वो देना पड़ेगा। अगर केवल आप एक ही अपडेशन करते हो, अगर बायोमेट्रिक का अपडेशन नहीं होता तो आपको केवल फिफ्टी रुपीज के जो चार्जेस हैं वो आपको देने की जरूरत होती है। इसके बाद में जो भी नई इंफॉर्मेशन आप उसकी जगह update करना चाहते हो वो इंफॉर्मेशन आपसे मांगी जाएगी। फिल करने के बाद में आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कैलेंडर शो हो जाता है जिसमें कि आप सभी को ग्रीन कलर से जो भी डेट्स यहाँ पर दिखती हैं आप अपने Aadhar card में अपडेशन करा सकते हो। तो जैसे कि आप देखोगे कि मैंने एक 19 अप्रैल की जो डेट है वो चूज की है, जिसमें कि बहुत सारे Appointment अभी भी खाली हैं, तो हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। इस टाइम पर हम आधार सेंटर पहुंच करके अपने Aadhar card में अपडेशन करा सकते हैं। तो नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, समरी पेज आएगा। हम यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखोगे पेमेंट गेटवे आ चुका है, जिसमें कि credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से हम पेमेंट कर सकते हैं। मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो भी मेथड से हम पेमेंट करना चाहते हैं सेलेक्ट करेंगे और पेमेंट यहाँ पर आप देखोगे कि वेरीफाई हो चुका है। और पेमेंट वेरीफाई होते ही आप सभी के सामने एक पेमेंट की जो रिसिप्ट है वो जनरेट होकर के आ जाती है। आपका जो Appointment की स्लिप है वो भी अब जनरेट होकर के आ चुकी है। इस टाइम डेट पर आप इस आधार सेंटर पर पहुंच करके अपने Aadhar card में अपडेशन करा सकते हो, जहां पर आपको क्यू में लगने की जरूरत नहीं होगी। आसानी से आपके Aadhar card में ये सारी इंफॉर्मेशन चेंज हो जाएगी। आपको लंबी लंबी कतार में लाइनों में लगने की जरूरत नहीं होगी, जो कि एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि अब ऑनलाइन पोर्टल पर ये जो ऑप्शन है मुझे नहीं लगता है दोबारा से UIDAI लेकर के आएगा। तो आशा करता हूं आज का जो वीडियो है आप सभी को काफी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिएगा, अपने और भी फ्रेंड और फैमिली में शेयर करिएगा। इसी तरीके के इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल पे अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।